दरअसल सत्यपाल मलिक ने हाल ही में जो इंटरव्यू दिया था उसमें पुलवामा का जिक्र किया था, भ्रष्टाचार का जिक्र किया था, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री को लेकर भी उन्होंने कई सवाल खड़े किए थे। बहरहाल ये तमाम इंटरव्यू काफी सुर्खियों में रहा। उसके बाद गृह मंत्री अमित शाह ने जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक के आरोपों पर पलटवार किया है। एक न्यूज चैनल से आज उन्होंने कहा कि उन्हों उनको ये बातें हमारा साथ छोड़ने के बाद ही क्यों याद आ रही है, अंतरात्मा उस वक्त जागृत क्यों नहीं होती जब लोग सत्ता में होते हैं। ये तमाम बातें गृह मंत्री ने कही। उन्होंने कहा कि सत्यपाल मलिक की बात सही है तो राज्यपाल रहते हुए वो चुप क्यों रहे। तो अमित शाह ने, गृह मंत्री ने सत्यपाल मलिक पर पलटवार किया है। उन्होंने उन्होंने कहा कि उनको ये बातें हमारा साथ छोड़ने के बाद ही क्यों याद आ रही हैं, अंतरात्मा तब जागृत क्यों नहीं होती जबकि लोग सत्ता में होते हैं। सत्यपाल मलिक की बात सही तो राज्यपाल रहते हुए चुप क्यों रहे। उन्होंने कहा कि कोई भी अपने सियासी स्वार्थ के लिए कुछ कहता है तो उसका मूल्यांकन जनता को भी करना चाहिए। सरकार ने ऐसा कुछ नहीं किया जिसे छुपाना पड़े। तो सत्यपाल मलिक पर यहाँ एक पहली प्रतिक्रिया सरकार के किसी बड़ी मंत्री की तरफ से आई और वो प्रतिक्रिया आई है गृह मंत्री अमित शाह की। उन्होंने एक न्यूज चैनल को ये बात कही है, आज ये बात कही है। उन्होंने ये कहा है कि हमारा साथ छोड़ने के बाद ही उन्हें ये सब कुछ क्यों याद आ रहा है। सत्यपाल मलिक के लिए वो कह रहे थे। उन्होंने कहा कि अंतरात्मा उस वक्त जागृत क्यों नहीं होती जबकि लोग सत्ता में रहते हैं, होते हैं। और यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा कि सत्यपाल मलिक की बात सही है तो राज्यपाल रहते हुए वो चुप क्यों रहे। और कर्नाटक विधानसभा चुनाव नजदीक है और सियासी दलों के बीच जुबानी जंग भी जारी है। गृह मंत्री अमित शाह ने ये समाचार चैनल को कहा है तमाम बातें जो हमने आपको बताई। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने असंवैधानिक तरीके से मुस्लिमों को चार फीसद आरक्षण दिया था। कर्नाटक में हम जानते हैं अभी चुनाव है, उनका ये बयान अब यहाँ पर गृह मंत्री का आया है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस ने असंवैधानिक तरीके से मुसलमानों को चार फीसद आरक्षण दिया था, लेकिन बीजेपी ने इसे खत्म कर दिया और पात्र लोगों को अधिकार दिया। इस दौरान अमित शाह ने कांग्रेस पर भी निशाना साधा। सत्तर साल में देश के भीतर दो देश बनाने का काम किया गया। तो यहाँ पर हमलावर रहे अमित शाह।